शायद दुनिया में दूसरी कोई जगा नहीं है। दुनिया के हर हिस्से में ऐसी जगाएं हैं, जहां कुछ लोगों ने अपने आस पास कुछ उर्जा और कुछ स्थितियां छोड़ी हैं, जो हमेशा मौजूद रहेंगी। मगर मुझे नहीं लगता, मैं हर जगा घूमाऊं। कोई दूसरी ऐसी जगा नहीं है, जिसने इतने दिव्विदर्शी महापुरुष देखें। जितने हिमाले ने देखें। दुनिया में दूसरी कोई जगा ऐसी नहीं है। अगर आप उसके प्रती समवेध अंचील हैं, तो वो सिर्फ एक पहाड नहीं है, वो कुछ और है। क्या आप हिमाले के योगियों से मिलने का अपना अनुभव बता सकते हैं। I don't go to Himalayas to meet anybody. मैं हिमाले किसी से मिलने के लिए नहीं जाता। साधि, हिमाले के रहस्मई आयाम वहां कई रूपों में सुरुक्षित हैं। कई, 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 शायद दुनिया में दूसरी कोई जगा नहीं है। दुनिया के हर हिस्से में ऐसी जगाएं हैं, जहां कुछ लोगों ने अपने आस-पास कुछ उर्जा और कुछ स्थितियां छोड़ी हैं, जो हमेशा मौजूद रहेंगी। मगर मुझे नहीं लगता, मैं हर जगा घूमाऊं। कोई दूसरी ऐसी जगा नहीं है, जिसने इतने दिविदर्शी महापुरुष देखें, जितने हिमाले ने देखें, दुनिया में दूसरी कोई जगा ऐसी नहीं है। अगर आप उसके प्रती समवेदन शील हैं, तो वो सिर्फ एक पहार नहीं है, वो कुछ और है, यह आपका विश्वास नहीं है। मैं हिमाले को पवित्र या उसे कुछ मानने की बात नहीं कर रहा हूं। कई योगियों और दिविदर्शियों ने कभी ना बोलने, कभी ना सिखाने का रास्ता चुना। मगर साजह करने की उनकी चाह कम नहीं थी। तो वे अपना काम एक अलग रूप में छोड़ते हैं। अगर आप साथ्मी पहाड़ी पर गया है? अगर आप वहाँ जाते हैं, वो बहुत बहुत शक्तिशाली स्थान है। कुछ योगियों ने उस थित्ती को इस तरह से छोड़ा कि वो पूरा स्थान जबर्दस तरीके से स्पंदित होता है अगर आप वहाँ जाते हैं अगर आप थोड़े सम्विधन शील हैं तो वो आप की रीड की जड़ से आपको हिला देगा इस तरह कई स्थान है अगर आप उसके प्रती खुले हैं अगर आप उसके प्रति सम्विदन शील हैं और ग्रहन शील हैं ये योगी जो भी थे उनके जीवन भर की महनत और उनकी परमपरा बस एक अलग रूप में वहां रखी हुई है आप हमेशा उस तक पहुँच सकते हैं उस अर्थ में हिमाले बहुत सम्रिद्ध है बहुत भरा हुआ है केदार के आसपास के स्थान, युक्तेश्वर और दूसरे स्थानों ने बहुत से जीवों को देखा है देखिए अगर आप अपने शरीर से काम करते हैं अगर आप अपने मसल्स का इस्तेमाल करके काम करते हैं तो आपके काम का जीवनकाल एक निश्चित लंबाई का होता है। उसके बाद वो खत्म हो जाता है। वे सारे अर्बो खर्बो लोग जो आपके और मेरे आने से पहले इस धर्ती पर रहते थे। उनका सारा काम कहा है। उन्होंने अगर कुछ छोड़ा तो बस अपनी संताने, उसके लावा और कुछ भी मौजूद नहीं है। अगर आप अपने शरीर से काम करते हैं, तो उस काम का जीवनकाल बस उतना ही होता है। अगर आप अपने दिमाग से काम करते हैं, तो उस काम का जीवन काल थोड़ा आधिक होता है, वो खुद को फैलाता है। लेकिन अगर आप अपने जीवन उर्जाओं से काम करते हैं, तो वो आयाम हमेशा के लिए होता है। चाहे धर्ती खत्म हो जाए, वो खत्म नहीं होगा। जैसे आपके पास इंटरनेट है। एक योगिक नेट भी है। अगर आप तयार हों, तो आप देख सकते हैं कि गौतम बुद्ध 2500 साल पहले नहीं थे, वो आज भी हैं। आज भी उतने ही जीवन थे हैं, जितने वे 2500 साल पहले थे। बस इतना है कि अब उनके पास भौतिक शरीर का बोज नहीं है। भौतिक शरीर एक बाधा है। भौतिक शरीर के जरिये जो भी आता है, उसके साथ आपकी पसंद नापसंद होगी। है ना? तो भहतिक प्रक्रिया से मुक्त होने के बाद वो और भी शक्तिशाली और असरदार बन जाता है